हेलो स्टुडेंट्स तुडे वी आर लर्णिंग ऑन्दी ग्रीन हाउस गेसिस तो आपने जारे ग्रीन हाउस गेसिस वी शे वाद करवी होई तो यह यहांकी नैचुरल प्रोसेस कई रितनी छे कि ग्रीन हाउस अफ़ाइक्ट सुन छे यह बद भी आपने खबर होवी जरूर अब धिन अब भी थोड़ी बैजिक वाद कर लिए पच्छे आपने ग्रीन हाउस गेसिस सुन छे कि कई रीका ख्रीन हाउस चे क्या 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 थी आवे छे पड़ बतू औरी ओरीजिन ने बधू फ़दर डिसकेशन करे तो first तो के the green house effect is a natural process where atmospheric gases trap the heat शुट करे छे तो के जह गेसी से इसो करे चे यहीट ने ट्रैप करे चे अब फिनोमेना देट अलाउस दो अर्थ तो रिटेन इनुफ सोलर हीट तो बी लेवेबल ओके विद्धाउट ग्रीन हाउस इफेट द अर्थ गूद नौट सपोर्ट दमोस फॉर्म अफ लाइफ के इस जो आ ग्रीन हाउस गे ग्रीन हाउस इफेक्ट करें चे तो हावड थे ग्रीन हाउस इफेक्ट वर्क करें चे टो ओल्दो पर्थ प्रोसेस इस प्रोसेग्स ग्रीन हाउस इफेक्ट कैन बी डिस्वराइब फैल सिंप्ली तो कई रिगे तो के चिछ सणाइट पास इस्टू दुभ एटमोस्वेर के जहरे सं ची संलाइट पास कर चैन अटमोस्वेर मां अर्थनी सर्फेस उपर आवे छे तो इसंड व पर सो रहे चे अर्थनी सरफेस में हीटेड कर हाइ शर्फेस आँ अम्मू केंज वो माह कर रहे इंटद रखेंट करका इनरचीًषम सभाए बटव आज पार यहीक आलील जाहा जाहाक गरर जाहां वहला क क्लिवात कुई ही हें हो उनेत्मोंद स्फेश मी does यहाल आपने ग्री ग्रीन हां मावियर्क प्राइब कर सवकरिए मार्मुइम्य। तो यही वधारे ट्रेप्थ से लाखो अट्मोस्फियर जाने सू राक्या चे वधारे पर टू वर्मर राक्या चे यहले आपने ग्रीन हाउस एफेक्ट चुआ मरे छे अर्थ सर्फेस टेंपरेचर डिपेंज अन दिस बालेंस बिट्वन इंकमिंग अन आउट गोइंग एनर्जी के जहें बात करियां के पही ग्रीन हाउस गेसी चैनी अमाउंट उपर यहना बैलेंस उपर चे यहाखु टेंपरेचर चे अर्थ नूँई डिपेंड करे चे अर्थ सर्फेस बिकम वर्मर और कुलर लिदिंग तो वराइटी अव चैंज इन ग्लोबल क्लाइमेट के पही ग्लोबर वर्मिंग जे आपने इपक्स पन जुआ मडेचर अनुबर अन्मबर अन्मेड मेंड मेकनिजम कें अफेक्ट ग्लोबल अनर्जी बालेंस अन फोर्स वर्मिंग जे जुआ जीन आर्खव क्लीमेट ok greenhouse gases, what are the greenhouse gases ? अउन्य प्रोपर देफिनिशन आपको आपके greenhouse gases are a group of compound that are able to trap heat in the atmosphere where keeping the earth surface warmer ok ग्रीन हाउस गेसे छे नहीं एक मेकनिजम छे सु करे छे तो के जे एब्सॉब करे छे और इवन एमिट पन करे छे सु तो के रडियंट एनरजी नहीं क्या थे तो के फ्रॉम दी एर्थ सर्फेस ओके ग्रीन हाउस गेसे नहीं अमुक में बात करें के पर अमुक लाइव छे इस सवाई नहीं करे छे तो कमके जो इफ ग्रीन हाउस गेसे छे बैलेंस फॉम मां नहीं होई तो तमार अत्यार जी नॉर्मल यापर तेंपरेचरल छे इतमें अप्रोग साग पर 50 डिगरी जेतलू अमुक अधर प्लाइनेट छे मां पन छे तो त्यां तो त्यां आपधी लाइव फॉम चे शर्वाइव नहीं करी छे एज फ्रोजन प्लाइनेट तमारो अर्थ ताही जाए अमुक मांट मां बैलेंस अमांट मां ग्रीन हाउस गेसे इस में होव पर चरूरी छे ओके आए इ अचे नाचे ल फॉम मां गेसी शे यह ओ छे ती अमांट मां हीट ने ट्रेप राखे चाने अट्मोस्पिया ने प्रफॉर तेंपराचर प्रोवाइड कर रहे चे बट इफ जो ग्रीन हाउस इफेक्ट था तो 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 नहीं हो पर हमों हुमन अक्तिविटी शे क्या आपने आपर चे की इंडस्रीयल नेपर अक्तिविटीज ने टनी गेसी नों अमांट सु थाइचे अट्मोस्पियर मां बदे चे चे जे ग्रीन हाउस गेसी शे इंग्रीस साइचे अनि दे सू थाएचे तो के पही जा हीट जे रिप्लेक्ट थाईचे रिदियन अनर्जी जे प्रिटेल मां स्टडी करवाना छे में डी ग्रीन हाउस गेसीज मां काया काया गेसीज चे इंक्लूड करी छे को में काया काया गेसीज चे तो के छे कारबन डायोकसाइड, मिथेन, नाइटर्स, ओकसाइड एंड अमुग पीजा अधर गेसीज पन प्रैजल होई छे दाट अक्यूमिलेट इंटे अट्मोस्फियर एंड क्रियेट रीट रिफ्लेक्टिव लेयर देट कीप्स दो अर्थ एंट अलेबल टेंपरेचर ओके काया गेसीज चे अपने डीटेल में आचे स्टडी करें तो के पर फर्स्ट वात करें कारबन डायोकसाइड नी कारबन डायोकसाइड चे नी एक प्राइमरी गेस्ट ओके तो क्राबन डायोकसाइड एंटर अट्मोस्फियर थू बढनिंग फॉसल फ्यूल लाइक कोल और नेचरल गेस्ट वालिट वेस्ट, ट्रीज अन अधर बायोजिकल मतरियल गार्चियर अन। अल्सो एक्श्ट अर अपर फोसल फ्यूल बर्निंग चे वधारे पड़ तो वधी ग्यू चे तो बीजू को होई तो कि आपड़े अतिया हुमन एक्टिविटी माँ पैट्रोल डीजल चे ट्रांस्पोर्ट सेक्टर मां आपड़े वधू यूस करता हो यह जहारत मैंनों यूस कर हो तो यह तो यह प्रिभदारे चे यह चे इंक्रीस था अट्मोस्ट्विएर मा तो यह एक आज ग्लोबल वाम्मिंक ग्रीन हाउस इफेक्ट मां कॉंट्रिबूट कर रहे चे ओके नेक्स कवी तो के पर इंडस्रियल प्रोसेस के अमुख जहरे स्टील चे आयों चे अम्टल चे बनावी चे ईपन सुं करेंछे तो के इन पनीफक्त करेंछे नेंडर करेंछे ओर के तो क्रबन डायोक्साइड अर्ट इसा लागेस कॉंट्रियल चे चे तो कि जहरेी में जफ जहाँ चे अट्यारे प्रोसे के उएकरमाउंक वादेंछे स्टिकंट्सट्रीo bit छहे एनीं माूं एक्मोस्फीयर मां मिंतान को ना तो रही शेक चाहे है तो के अमॉंट्से काई का हो कि छाही जहें तो मों थे इंस्पाय था फ्लांटेशन करो को रही यह आउं फारें तो में जर्पनेक्वार्ट्स हो रहा है जो अंच थाउए ह हुआ यह जही ए प्लांट अपने यूज़ करता हो यह चे, एनी अमांट में रिदूस करो, तो हावरी काना था में कार्बन डाइपसाइट छे, यहनू बालंस चेह, मेंटेन करी शो को चो, अब नेक्स आपने वाद करें, तो के मिथन, तो के मिथन, तो के मिथन तो के मिथन, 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 तो या प्रोसेस नेचरलली थती हुए इ रितना मिथ्ख Act प्राइमरी स grew प्राइमरी स्ट स्टे मिथ हके लेडिकना लिचा वात कर्या है नाल्मल डाइबराईट्ट्टर सेक्टर हिस रिलेज करतुerekल सब्सक्राइब आपने अनिमल मैन्यूर विशेपन वाद करें जानिया छे कि आतिया नॉर्मली प्रिपैर थतु होई तो एमा परसों थाइचे तो कि सीएट मिथें चे इसों थाइचे तो कि रिलेस थतु होई छे कि आपने चे कि रिलेस थतु होई छे काई रिद्धिन था मिथें चे क्रूड आपने चे करें चे रिलेस थतु होई छे आम जम बात करें कि landfills, landfills मा कही रिखना release है चाहिए तो कि अपड़ा इनो disposal करिये चीए, जारे landfilling थाटू होई चाहिए तो ए टाइमें पड़ मैक्सिमुम अमाउंट मा मिथान चाहिए रिलिख सतो है चाहिए अट्मोस्फियर मा अन्नी रिखना सून आई चाहिए तो कि अन्नी अमाउंट चे इंक्रीस सत्यों चाहिए जाना जा मिथान नो बालंस जा मैंटन रहू जाट्मोस्फियर मा इं मैंटन रहू तो नथीच इटीज इस कंसिडराज मेजर ग्रीन हाउस गेस बिकोज इच मिथान मोलेक्यूल है 25 ताइम ग्लोबल वर्मिंग पोटेंश न ना जानी वात करी एनी इफ्ट वधेश चे है के एनी अमाउंट वधेश इंक्रीस साइच एटमोस्फियर मा तो साथे च इक बीजू कमपोनेंट जाए ज्याघ के जेए पनें हिंडर कर चे कई में कंपोनेंट्न गांट काउंट्स अमेंट वॉटर वेपर यह एनू कर बै वाँट चाहिए चाहिए अब चाहिए अमाउट चाहिए अमाउंट चेह इपन अपैसल पनगुत करीशा ज़रूरीचे इव जो मेतन दियुक न difाइड चे न अमांट इंक्रीस साइथ तो याख वॉटर साइकल ने पर अफेक्ट कराचे वॉटर वैपर चे ना पर इंक्रीस साथी होई अज अपना नेक्स्ट वात कि टो पह नैट्रोस ऑकसाइड पिरा पर तो नाइट्राइस ओक्साइड चे नहीं कहा थी मैंनले रिलीस है चे फ्रों बेक्टेरिया इन सोल कहीं रितना है तो कि यह और नाइट्रोजण चे प्रेजंट होई चे अब इन सोल मा आवे क्या थी चे तो फ्रों पर पड़िलाइजर ने उस यूस रिये चे नाइ नाइट्रोजन चे के जो यूरिया ना फोम मा कोई भी रिखने बोट टो पर लाइजना हो में प्रेजन आपने प्रेजन करिफे टर्जायट मा अनि इसुंता हिए अंवर्डान चाहिए इप्रेज़ा चेह आट्मस्फ्वेर मा मीजी सेभीन बेक्तेरिया था ऊपाइयन आपे चेहें बाकतिरिया चेहां कोंट्रोबूटि करें। अबामें ओस्याक्षन लुक्तिल्पा पनातां सब्सक्राइबूटितो का भना सब्सक्राइबूटियुक करें। एक क्राएपी प्रोसेस, है जिए बाइप्रोड़क्त, चाहए नाइ illness घराएक जिए नाइटरसोड दाठावाएचा जिए हाए भीन जिए रिलीहरर बन है एकर। स्बीमें सेह में जिए तौर modern agricultural practices like tilling, soil cultivation, livestock, waste management, waste water management and the use of nitrogen rich fertilizer contribute to significantly to nitrous oxide emission, okay. A single nitrous oxide molecule has 298 times the global warming potential of carbon dioxide molecule. तो पन आपन सुगर है चता के हिंडर करे छे. तो आपन बेसिक्स बाद करें के पेचे greenhouse gases छे, के एनू emission कही रिते थाई छे, कही रितने एनू amount increase थाई छे, कही रितने आपे greenhouse effect माई contribute कर रहे छे. Okay, so that's it.